ओम नमः शिवाय, ओम सूर्याय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको सूर्य ग्रहण से संबंधित जानकारी दूंगा, जिसमें से नौ राशियों की जानकारी दूंगा और उनमें से भी नौ राशियों में से भी पांच राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इस बार यह ग्रहण बहुत बड़ा ग्रहण लगने जा रहा है। दोस्तों, सूर्य ग्रहण पर इस बार तीन बड़े शुभ योग बन रहे हैं, तीन ग्रहण का संयोग बन रहा है। बहुत बड़ा योग आप एक प्रकार से कह सकते हैं। आने वाला समय आपके लिए बेहद ही शुभ है। जब भी सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण पड़ते हैं तो लोगों के मन में बड़ा संशय होता है कि यह ग्रहण हमारे लिए कैसा रहेगा, सही है या गलत है, शुभ है या अशुभ है, राशियों के लिए ग्रहण कैसा रहने वाला है, गर्भवती महिलाओं के लिए कैसा रहने वाला है, बिजनेस के लिए, नौकरी के लिए ग्रहण का प्रभाव राशियों पर कैसा पड़ने वाला है, ये संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। जो भी चैनल पर पहले आए, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन बटन को दबाएं वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। सबसे पहले आप ध्यान देंगे, यह ग्रहण भारत के अंदर नहीं है। दूसरी बात, ग्रहण का प्रभाव राशियों पर पूर्ण रूप से पड़ रहा है। यह ग्रहण mesh rashi में अश्विनी नक्षत्र में घटित हो रहा है। mesh rashi में चार ग्रह एक साथ हैं, सूर्य, चंद्र, बुध, राहु, फिर गुरु भी आ जाएंगे, तो बहुत बड़ा योग बनने जा रहा है। अब नौ राशियां हैं। देखो, ग्रहण काल में वैसे भारत के अंदर इसका प्रभाव नहीं है, लेकिन गर्भवती महिलाओं को फिर भी ध्यान रखना है। मैं प्रत्येक वीडियो में बताता हूँ, बच्चे के स्वास्थ्य के लिए आपको ये ध्यान देना ही है। अग्नि वगैरह नहीं जलानी है, खाना वगैरह नहीं बनाना है और साथ ही दीपक वगैरह नहीं जलाना है और चाकू छुरी यानी फल सब्जी आदि नहीं काटने है, सोना नहीं है, कपड़े वगैरह नहीं धोने। अमावस्या का दिन होता है, सात बजे से लेकर के साढ़े बारह बजे के बीच में आपको कुछ नहीं करना है। साढ़े बारह बजे के बाद में पितरों की पूजा करें, दोपहर में पितरों की पूजा करें, पितरों के नाम से दान पुण्य करें, पितरों के नाम से तर्पण करें, गौ माता की पूजा करें, भगवान शिव का अभिषेक करें, फिर देखना कितनी जल्दी आपकी मनोकामना पूरी होती है। दोस्तों, सबसे पहली है mesh rashi, दूसरी है Mithun rashi, तीसरी है kark rashi, चौथी है कन्या राशि, पांचवी है तुला राशि, छठवीं राशि है धनु राशि, सातवीं राशि है kumbh rashi. ये सात राशियां हैं जो बेहद ही भाग्यशाली हैं, लेकिन मेन नौ राशियों के लिए ग्रहण अच्छा है। सिंह राशि और mesh rashi दोनों राशि अच्छी हैं, लेकिन सिंह राशि के स्वामी यानी सूर्य पर ग्रहण लग रहा है, तो सिंह राशि वालों को विशेष सावधानी बरतनी है। स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, वाहन आदि होशियारी से चलाएं और उस दिन बाहर ना निकले तही अच्छा है। बिजनेस आपका बहुत अच्छा चलने वाला है, कारोबार में उन्नति मिलेगी, हर प्रकार की मनोकामनाएं आपकी पूरी होंगी। तो दोस्तों, ये जो राशियां थी जो मैंने बताई हैं, बहुत ही भाग्यशाली हैं। साथ ही मकर राशि और मीन राशि का योग भी अच्छा है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।